Hello friends, welcome back to the channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Class 9 से एक और इम्पॉर्टेंट पोएम जिसका नाम है bache kam par ja rahe hain। और इस पोएम के जो कवि हैं उनका नाम है राजेश जोशी। तो फ्रेंड्स, चलिए इस पोएम का एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, एक्सप्लेनेशन शुरू करने से पहले जिन्होंने अभी तक इस चैनल को Subscribe नहीं किया कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं। कोहरे से ढकी सड़क पर bache kam par ja rahe hain सुबह सुबह। तो इन लाइंस में कवि राजेश जोशी जी ने हमारे समाज में मौजूद बाल मजदूरी की समस्या को दिखाया है और हमारा ध्यान इस समस्या की ओर आकर्षित करने की कोशिश की है। कवि ने कविता के पहली लाइंस में ही लिखा है कि बहुत ठंड का मौसम है और सुबह-सुबह का वक्त है, चारों तरफ कोहरा छाया हुआ है, सड़कें भी कोहरे से ढकी हुई है, परंतु इतनी ठंड में भी छोटे-छोटे बच्चे कोहरे से ढकी हुई सड़क पर चलते हुए अपने-अपने काम पर जाने के लिए मजबूर हैं, क्योंकि उन्हें अपनी रोज़ी रोटी का इंतज़ाम करना है। कोई बच्चा कारखाने में मजदूरी करता है तो कोई चाय के दुकान में काम करने के लिए मजबूर है, जबकि इन बच्चों की उम्र तो अभी खेलने कूदने की है। bache kam par ja rahe hain हमारे समय की सबसे भयानक पंक्ति है यह। भयानक है इसे विवरण की तरह लिखा जाना, लिखा जाना चाहिए इसे सवाल की तरह, काम पर क्यों जा रहे हैं बच्चे। तो इन लाइंस में कवि ने समाज में जो बाल मजदूरी जैसी समस्या है उन पर अपना चिंतन व्यक्त करते हुए, उस पर अपना चिंता दिखाते हुए कहा है कि हमारे समय की सबसे भयानक बात यह है कि छोटे-छोटे बच्चों को काम पर जाना पड़ रहा है। इस बात को हम जितनी आसानी से कह रहे हैं, यह कवि को और भयानक लग रही है, जबकि हमें इसकी ओर ध्यान देना चाहिए और ये पता लगाना चाहिए कि पढ़ने लिखने की उम्र में बच्चों को अपना पेट पालने के लिए यूँ काम पर क्यों जाना पड़ रहा है। इसे हमें समाज में एक प्रश्न की तरह पूछना चाहिए कि इन छोटे बच्चों को काम पर क्यों जाना पड़ रहा है, जबकि इनकी उम्र अभी खेलने कूदने और पढ़ने लिखने की है। क्या अंतरिक्ष में गिर गई है सारी गेंदें? क्या दीमकों ने खा लिया है सारी रंग बिरंगी किताबों को? क्या काले पहाड़ के नीचे दब गए हैं सारे खिलौने? क्या किसी भूकंप में ढह गई है सारे मदरसों की इमारतें? तो कवि बाल मजदूरों को सुबह इतनी ठंड और कोहरे के बीच अपने अपने काम पर जाते हुए देखता है, जिससे कवि हताश और निराशा से भर जाता है। इसी कारणवश कवि के मन में कई तरह के सवाल उठने लगते हैं। कवि को यह समझ में नहीं आ रहा है कि क्यों ये बच्चे अपना मन मारकर इतनी सुबह सुबह ठंड में काम पर जाने के लिए विवश है, लाचार हैं। कवि सोचता है कि क्या खेलने के लिए सारी गेंदें खत्म हो चुकी हैं या आकाश में चली गई हैं।
क्या बच्चों के पढ़ने के लिए एक भी किताब नहीं बची है? क्या सारी किताबों को दीमकों ने खा लिया है? क्या बाकी सारे खिलौने कहीं किसी काले पहाड़ के नीचे दब गए हैं जो इन बच्चों के लिए कुछ भी नहीं बचा है? क्या इन बच्चों को पढ़ाने वाले मदरसे और विद्यालय भूकंप में टूट चुके हैं जो ये बच्चे पढ़ाई और खेल कूद को छोड़कर काम पर जा रहे हैं? क्या सारे मैदान, सारे बगीचे और घरों के आंगन खत्म हो गए हैं एकाएक? क्या सारे मैदान जहां बच्चे खेलते थे, सारे बगीचे जहां बच्चे टहला करते थे और सारे घरों के आंगन खत्म हो चुके हैं जो इन बच्चों के पास अब कुछ नहीं बचा, इसलिए ये सुबह सुबह काम पर जा रहे हैं। तो फिर बचा ही क्या इस दुनिया में? कितना भयानक होता अगर ऐसा होता। भयानक है, लेकिन इससे भी ज़्यादा यह कि सारी चीज़ें हस्ब मामूल। तो कवि के अनुसार छोटे बच्चे काम पर इसलिए जा रहे हैं क्योंकि दुनिया की सारी खेलने की चीज़ें जैसे गेंदे, खिलौने, बगीचे, मैदान, घर का आंगन, ये सब कुछ खत्म हो चुका है। उनके पढ़ने के लिए सारी किताबें, विद्यालय और मदरसे खत्म हो चुके हैं। कवि आगे कह रहा है कि अगर सच में ऐसा है तो यह कितनी भयानक बात है और इस दुनिया के होने का कोई मतलब ही नहीं। परंतु कवि को इससे भी ज़्यादा भयानक तब लगता है जब उसे यह याद आता है कि बच्चों के खेलने कूदने की सारी चीज़ें तो हैं, उसके बाद भी बच्चे काम पर जाने के लिए मजबूर हैं। इसी कारण कवि हताश और निराश हो जाता है। कवि अपने इन लाइंस में, अपने इन पंक्तियों के द्वारा समाज में चल रहे बाल मजदूरी की ओर हमारा ध्यान खींचने में पूरी तरह से सफल हुए हैं। कवि के अनुसार बचपन खेल कूद, पढ़ाई लिखाई और बच्चों के विकास का समय होता है। इस वक्त उन पर कोई बोझ या जिम्मेदारी नहीं होनी चाहिए। पर दुनिया की हजारों सड़कों से गुजरते हुए बच्चे, बहुत छोटे छोटे बच्चे काम पर जा रहे हैं। तो कवि की सोच यह थी कि दुनिया में स्थित सभी खेलने कूदने की जगह और सभी चीज़ें जो है वो ख़त्म हो गई हैं और इसलिए बच्चे काम पर जा रहे हैं। लेकिन जब वो देखता है कि ये सारी चीज़ें और जगहें दुनिया में भरी पड़ी हैं, तब उसमें चिंता घर कर जाती है, यानी कवि को चिंता होने लगती है, क्यों क्योंकि उनको समझ में नहीं आता कि इन सारी चीज़ों के मौजूद होने के बाद भी आखिर क्यों छोटे छोटे बच्चे दुनिया की हज़ार हज़ार सड़कों से चलकर अपने अपने काम पर जाने के लिए मजबूर हैं। इसलिए उन्होंने हमारे सामने यह प्रश्न उठाया है कि काम पर क्यों जा रहे हैं बच्चे।
तो फ्रेंड्स, क्या आपने भी ऐसे बच्चे देखे हैं? हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो फ्रेंड्स, अगर आपको कहीं ऐसे बच्चे दिखे तो आप उनकी मदद ज़रूर करना, जैसे कि आप उनको अपनी पुरानी किताबें वगैरह दे सकते हैं ताकि वो पढ़ाई लिखाई कर सकें और कई तरह से मदद कर सकते हैं, क्योंकि बूंद बूंद से ही तो सागर बनता है। तो that's it, ये था हमारा पोएम का एक्सप्लेनेशन। I hope आप लोग को समझ में आया होगा। तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।